आज की वीडियो में आपको बताने वाला हो कि अगर आपका फाइल मनेजर काम नहीं कर रहा फाइल मनेजर अगर वर्क नहीं कर रहा तो उसको कैसे सही कर सकते हैं आज की वीडियो में आपको वहीं बताने वाला वीडियो को दला ध्यान से देखेगा आज की वीडियो में आप कि file manager अगर आपका work नहीं कर रहा है जहां पर बहुत सारी file होती है यहां पर देख सकते हैं यहां पर file manager है इस पर आप click करते हैं यह open नहीं हो रहा और था और कोई problem आ रही है तो कैसे solve करेंगे आज की video में आपको वहीं बताना होगा ठीक उसके option पर click करेंगे नीचे जाएंगे देखते रहेंगे देखते नीचे जाएंगे और नीचे जाएंगे देखेंगे एक option आपको मिलेगा आप्स का सिंपल से आपको apps option पर click कर देना जैसे आप apps option पर click करेंगे अब आप यहां पर नहीं होगा बैक करेंगे यहां पर manage apps option पर click करेंगे जैसे आप manage apps option पर click करेंगे नीचे आएंगे देखेंगे यहां पर search हो रहा है search होने बाद आपको यहां पर search कर लेना होगा file manager चलिए मैं यहां पर search करता हूँ file manager, जैसे यहाँ पर मैं search करूँगा, देख सकते हैं मैं सामने file manager आ चुका है, मैं इस पर click करूँगा, जैसे मैंने इस पर click किया, यहाँ पर storage का एक option दिखाई दे रहा होगा, simple storage वाले option पर click करना है, और नीचे देखेंगे, एक option आपको मिलेगा clear data का, simple से clear data वाले option पर click कर द कर देना, ठीक है, जब आप इतना कर देंगे, उसके बाद back करेंगे, बैक करने बाद देखेंगे, यहाँ पर option मिलेगा आपको add permissions का, तो यहाँ पर file manager में file and media इस पर click करेंगे, तो यहाँ पर don't allow होगा, तो आपको allow management of all files, इस पर आपको click कर देना होगा, don't allow रहेगा, तो यहाँ पर आपका, जो file manager हो open नहीं होगा, एक्दम clear में आपको बता रहा हूँ, अगर आपका यहाँ पर don't allow है, तो आपका यहाँ पर file manager open नहीं होगा, तो आपको allow management of all files पर कर लेना है, जैसे आप इस पर कर लेंगे, उसके बाद नीचे जाएंगे, देख सके बैक करेंगे बैक करने बाद हम यहाँ से बैक करते हैं, और इसके बाद देख सकते हैं, यहाँ पर एक option आपको मिलता, clear all data, अगर आपके में ज्यादा problem है, अगर आपका file manager open ही नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, clear all data पर click करके ok कर देना, ठीक, अब यहाँ से बैक करेंगे, बैक कर lock लगाया, अब यहाँ पर देख सकते हैं, आपका file manager यहाँ पर agree and continue क्या option पर click करेंगे, allow करेंगे, अलाव करने बाद यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप try करना चाहते हैं, तो यहाँ पर try कर सकते हैं, वरना आप cancel वाले option पर click कर देंगे, यहाँ फाइल मनेजर का option होगा इस पर आपको click कर देना होगा, जैसे आप इस पर click करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं, आपके जितने भी file में document जितना भी आपने save करके रखा था, तो यह आपका open होने लगा, अगर आपके दोस्तों file manager की problem आ रही है, तो कुछ इस परकार से उसको solve कर सकते हैं, अगर आप आपको ये वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करना न भोले, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नई जानकाई साथ, तब तक के लिए दोस्तों, जै हिंद, जै भारत, बाई बाई, लव या लिटो फेमिली